Good morning student, HGM Public School English medium class seven subject math exercise four C page number seventy six seventy six जो पेज नंबर है एक्सरसाइज फोर सी है, उसके हमें वर्ड प्रॉब्लम रिमेनिंग थी कुछ, तो वर्ड प्रॉब्लम को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर जैसे फोर्थ है, the product of two number is twelve, if one of them four one by eight find the other number. ठीक है, तो हमने क्या किया, टू नंबर को हमने लेट कर लिया, one number X and second number Y. ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर ट्वेल्व, तो हमने टू नंबर जो लिए थे उनका प्रोडक्ट कर दिया, X multiply Y equal to twelve. ठीक है, अब कह रहा है if one of them is four one by eight. ठीक है, तो हमने एक्स को ले लो चाहे फोर वन बाई एट चाहे वाई को ले लो, तो एक्स फर्स्ट नंबर ली थी तो हमने, हमने फर्स्ट को ले लिया फोर वन बाई एट, मतलब कि थर्टी थ्री अपॉन एट। ठीक है, तो X multiply Y equal to twelve. ठीक है, thirty three upon eight, X की वैल्यू पुट करती है, thirty three upon eight multiply Y equal to twelve, Y equal to twelve, ये इस साइड मल्टीप्लाई में उस साइड जाएगा, ये डिवाइड में हो जाएगा, तो divide thirty three upon eight, और डिवाइड को सॉल्व करना आता है कि डिवाइड की प्लेस पे मल्टीप्लाई लगाएंगे और इनकी प्लेसेस चेंज हो जाएंगे, eight upon thirty three, three से कट कर दिया, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वाई इक्वल टू क्या आएगा थर्टी टू अपॉन इलेवन, देखो टू टेन बाई इलेवन। ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर टेन है, वो देखते हैं टेन को कैसे करेंगे। लिखा a wire is ten two by five metre long, we have to cut thirteen pieces of equal length, find the length of each pieces. ठीक है, क्या था, एक वायर की कोई लेंथ थी जो थी टेन टू बाई फाइव, मतलब कि फिफ्टी टू अपॉन फाइव मीटर है, और इसके क्या किए thirteen pieces of equal length, उसको थर्टीन पीसेस में इक्वल लेंथ में कट कर दिया। अब ईच पीसेस लेंथ, मतलब कि प्रत्येक पीस की लेंथ बतानी थी हमें, तो सिंपल सा है, ये डिवाइड होगा, तो fifty two upon five divide thirteen, thirteen का डिवाइड कर देंगे इसमें। ठीक है, fifty five upon fifty two upon five multiply thirteen को ये मल्टीप्लाई लग जाएगा और ये क्या हो जाएंगे, इंटरचेंज हो जाएंगे। ठीक है, वन अपॉन थर्टीन, और थर्टीन से फिफ्टी टू, फोर बार कट हो गया, फोर अपॉन फाइव मीटर प्रत्येक पीस की क्या आ जाएगी, लेंथ आ जाएगी। ये मेरा आंसर होगा।